नमस्कार, आप देख रहे हैं Zee Business, मैं हूं स्वाति रायना। अब तक की तमाम बड़ी खबरें न्यूज टॉप 20 में देख लेते हैं। विलफुल डिफॉल्ट और राज्यसभा सांसद विजय माल्या के विदेश भागने पर सरकार विपक्ष के निशाने पर आ गई है। आज संसद में इस मामले पर जमकर हंगामा हुआ। कांग्रेस नेता रणदीप सिंह सुरजेवाला ने माल्या को लेकर सीधे सीधे वित्त मंत्री Arun Jaitley पर गंभीर आरोप लगा दिए। कांग्रेस ने कहा कि 2 मार्च को विदेश से भागने के बाद माल्या जेटली से मिले थे। क्या सरकार इस पूरी बातचीत का मसौदा देश के सामने लाएगी? वहीं माल्या की राज्यसभा सदस्यता रद्द हो सकती है। इस मसले पर करण सिंह की अगुवाई वाली राज्यसभा की आचरण समिति आज शाम फैसला ले सकती है। विजय माल्या भले ही विदेश भाग गए हों, लेकिन ईडी ने उनके खिलाफ शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। सूत्रों के मुताबिक जांच में ईडी को माल्या के खिलाफ काफी सबूत मिले हैं। ईडी को यह भी सबूत मिले कि फंड के हेरफेर के जरिए काफी बड़ी रकम विदेश भेजी गई। अब ईडी ये सबूत जुटा रहा है कि रकम किसको और कैसे भेजी गई। ईडी ने शुक्रवार को किंगफिशर के अधिकारियों से पूछताछ भी की थी। अब ईडी ने आईडीबीआई बैंक के अधिकारियों को पूछताछ के लिए बुलाया है। ईडी ने मामले की जांच तेज कर दी है। किंगफिशर के पूर्व CFO ए रघुनाथन से ईडी की पूछताछ चल रही है। ईडी रघुनाथन से मनी लॉन्ड्रिंग मामले को लेकर पूछताछ कर रही है। इससे पहले भी ईडी पूछताछ कर चुकी है। पिछले महीने एसएफआईओ की पूछताछ में रघुनाथन ने माल्या को पूरे संकट के लिए जिम्मेदार ठहराया था। रघुनाथन ने कहा था कि उन्होंने सिर्फ माल्या के निर्देशों का पालन किया। रघुनाथन से ईडी किंगफिशर एयरलाइंस के वित्तीय ढांचे के बारे में भी जानकारी हासिल करेगी। बैंकों के 9,000 करोड़ से अधिक का लोन डिफॉल्ट कर विदेश भाग चुके विजय माल्या का कहना है कि उनका अभी भारत लौटने का सही वक्त नहीं है, क्योंकि देश में उन्हें विलन बनाया जा रहा है। माल्या ने the Sunday guardian को दिए इंटरव्यू में कहा कि मैंने कुछ भी गलत नहीं किया, मैं नहीं चाहता हूं मेरे बारे में कोई कुछ कहे, मुझे विलन बनाया जा रहा है, मुझे छिपने के लिए मजबूर किया जा रहा है, मैं दिल से हिंदुस्तानी हूं, यकीनन मैं वापस भारत आना चाहता हूं। मजबूत ग्लोबल संकेतों के चलते भारतीय बाजारों की शुरुआत अच्छी हुई, लेकिन ऊपरी स्तरों पर बाजार में दबाव देखने को मिला। निचले स्तर के करीब बाजार बंद हुआ। Sensex 86 अंक, Nifty 28 अंक की बढ़त के साथ बंद हुए। बैंकिंग और ऑटो शेयरों में आज के कारोबार में खरीदारी देखने को मिली। वहीं मेटल और रियल्टी शेयरों पर दबाव देखने को मिला। लगातार 16वें महीने होलसेल महंगाई दर नेगेटिव में रही। फरवरी में WTI महंगाई दर -0.91% रही। जनवरी में होलसेल महंगाई दर -0.9% रही थी। फरवरी में होलसेल महंगाई दर का अनुमान -0.2% था। तेल की कीमतों में गिरावट के चलते होलसेल महंगाई दर घटी है। फूड आर्टिकल की महंगाई दर 6.02% से घटकर 3.35% रही है। दिसंबर का संशोधित महंगाई दर -0.73% के मुकाबले -1.06% किया गया है।
सोने चांदी की कीमतों में उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। MCX पर सोने का भाव मामूली गिरावट के साथ 29,500 रुपए प्रति 10 ग्राम के करीब कारोबार कर रहा है। वहीं घरेलू बाजार में चांदी का भाव 200 रुपए की तेजी के साथ 37,800 रुपए प्रति किलो के पार पहुंच गया है। सोने की कीमतों में इस साल करीब 18% की तेजी आई है। जानकारों का मानना है कि बाजार की नजर फेड की 15 और 16 मार्च को होने वाली बैठक पर है। इससे निवेशक सतर्कता बरत रहे हैं। क्रूड में गिरावट बढ़ गई है। नाइमैक्स पर WTI crude का भाव $38 प्रति बैरल के करीब पहुंच गया है, जबकि ब्रेंट क्रूड $40 प्रति बैरल के ऊपर कारोबार कर रहा है। फिलहाल WTI और ब्रेंट क्रूड में मामूली गिरावट देखने को मिल रही है। दूसरी ओर MCX crude में भी गिरावट नजर आई है। MCX पर क्रूड का भाव 1% टूट गया है। जानकारों का कहना है कि बाजार में अब भी ओवर सप्लाई की चिंता बरकरार है। फाइजर और एबॉट को हेल्थ मंत्रालय की ओर से बड़ा झटका लगा है। हेल्थ मंत्रालय ने कई कंपनियों की 329 दवाओं को बैन कर दिया है। दवाओं के बैन से फार्मा कंपनियों को करीब 3,800 करोड़ का नुकसान हो सकता है। इस बैन से सबसे ज्यादा नुकसान फाइजर और एबॉट को होगा। फाइजर की कॉरिक्स और एबॉट की फेंसिडल बैन में शामिल है। सन फार्मा, लुपिन, वॉकहार्ट और अल्कम लैब्स की दवाएं भी इस बैन में शामिल हैं। एस्सेल ग्रुप उत्तर प्रदेश में बड़े पैमाने पर निवेश करेगा। आज उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव के साथ मुलाकात के दौरान एस्सेल ग्रुप के चेयरमैन डॉक्टर सुभाष चंद्रा ने इसका ऐलान किया। डॉक्टर चंद्रा ने कहा कि एस्सेल वर्ल्ड से बड़ा प्रोजेक्ट उत्तर प्रदेश में लाएंगे। एस्सेल ग्रुप ने पिछले साल 10,000 करोड़ के MOU पर दस्तखत किए थे, जिसमें से 1,500 करोड़ का निवेश किया जा चुका है। एस्सेल ग्रुप के चेयरमैन ने भरोसा जताया कि बचे हुए 8,500 करोड़ का निवेश जल्द ही किया जाएगा। डॉक्टर चंद्रा ने कहा कि हम किए गए वादे को जरूर पूरा करेंगे।
बहुत समय के बाद ये ऐसी सरकार आई और पिछले साल भर में जो उस समय हमने 10,000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट का किया था, उसमें से 1,500 करोड़ का निवेश ऑलरेडी हम कर चुके हैं। और पिछले 10 दिन से 15 दिन से जो हमारी बातचीत चल रही थी और आज जो बात हुई है, तो मुझे लगता है कि हमारा निवेश बाकी 8,500 करोड़ जो बचे हैं हमारे पास, उससे भी ज़्यादा का हो जाएगा, जितनी चीज़ें जितनी तेज़ी से अखिलेश जी और उनकी सरकार निर्णय ले रही है।
रिलायंस जियो और BSNL के बीच इंट्रा सर्कल रोमिंग अग्रीमेंट को मंजूरी मिल गई है। दोनों कंपनियों के बोर्ड ने इस अग्रीमेंट को मंजूरी दे दी है। इंट्रा सर्कल रोमिंग के लिए इस महीने के अंत तक अग्रीमेंट साइन हो सकता है। अग्रीमेंट के बाद BSNL के ग्राहकों को रोमिंग के जरिए 4G सेवा मिलेगी। रिलायंस जियो वॉइस सर्विस के लिए BSNL के नेटवर्क का इस्तेमाल करेगी। दोनों कंपनियों ने नेटवर्क टेस्ट का पूरा काम कर लिया है।
Auto ancillary company Rico auto dividend देने का ऐलान कर सकती है। Zee Business को मिली एक्सक्लूसिव जानकारी के मुताबिक कंपनी 2 रुपए प्रति शेयर का अंतरिम डिविडेंड देने की घोषणा कर सकती है। कंपनी 18 मार्च को डिविडेंड का ऐलान कर सकती है। वहीं कंपनी की उत्तराखंड की सब्सिडियरी को विलय करने की योजना है। कंपनी में प्रमोटर्स की हिस्सेदारी 50 से ज्यादा है। जेएसपीएल की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही। क्रिसिल और आईसीआरए के बाद केयर ने भी जेएसपीएल के एनसीडीज की रेटिंग घटा दी है। केयर ने कंपनी के एनसीडीज की रेटिंग BB+ से घटाकर रेटिंग D कर दी है। केयर ने कुल 22,988 करोड़ रुपए के एनसीडी की रेटिंग घटाई है। लोन पेमेंट में देरी के चलते रेटिंग एजेंसियां कंपनी की रेटिंग घटा रही है। कंपनी पर कुल 49,338 करोड़ का भारी भरकम कर्ज है और इससे कंपनी के नतीजों पर दबाव जारी रहने का अनुमान है। दिल्ली वालों को हर महीने ग्रीन टैक्स के तौर पर एनवायरनमेंट कॉम्पेंसेशन फीस देनी पड़ सकती है और हो सकता है ये चार्ज आपको बिजली के बिल के साथ भरना पड़े। एनजीटी ने दिल्ली वालों पर यह चार्ज लगाने का फैसला किया था, लेकिन मामला सुप्रीम कोर्ट में लटका होने की वजह से यह लागू नहीं हो पाया। एनजीटी ने कहा कि दिल्ली सरकार इस रकम को यमुना की साफ सफाई में खर्च करे। हालांकि कहा यह जा रहा है कि ये चार्ज 100 रुपए से 500 रुपए के बीच हो सकता है, लेकिन अंतिम फैसला सुप्रीम कोर्ट करेगा। बैंक 23 मार्च से 27 मार्च तक लगातार 5 दिन तक बंद रहेंगे, इसलिए बैंकों से जुड़े अपने सारे काम समय से निपटा लें, नहीं तो मुश्किल हो सकती है। होली और गुड फ्राइडे के चलते इस दौरान बैंकों में छुट्टी रहेगी। पैसा निकालने के लिए सिर्फ एटीएम रहेंगे, लेकिन त्योहारी सीजन होने के कारण ये भी जल्द खाली हो सकते हैं। बेमौसम बारिश और ओले से रबी फसलों को भारी नुकसान पहुंचा है। पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में बेमौसम बारिश से गेहूं और सरसों की फसल को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचा है। ओलों और तेज हवाओं से खड़ी फसलें जमीन पर गिर गई हैं। हरियाणा में करीब 25 लाख हेक्टेयर फसल को नुकसान पहुंचा है, जिसमें से 5.5 लाख हेक्टेयर में सरसों की फसल प्रभावित हुई है। लोकसभा में राहुल गांधी ने बारिश और ओलों से हुए नुकसान का मामला उठाया है। उत्तर भारत में 3 दिनों से हो रही बेमौसम बारिश और ओले गिरने से कई किसानों की फसलें बर्बाद हो गई हैं। पंजाब में ओलों और बारिश से करीब 20 से 25% फसलों को नुकसान पहुंचा है। राहुल गांधी ने संसद में कहा कि इस मुद्दे पर चर्चा होनी चाहिए, तो वहीं दूसरी ओर सरकार ने जल्द से जल्द एक्शन लेने का भरोसा भी दिलाया है। राज्यसभा में आज कांग्रेस नेता गुलाम नबी आजाद के बयान पर हंगामा हो गया। आजाद ने आरएसएस के बारे में विवादित बयान दिया था। संसद में आज सफाई देते हुए आजाद ने एक सीडी पेश की। आजाद ने कहा उनके पूरे बयान को सुना जाना चाहिए, जबकि बीजेपी ने गुलाम नबी आजाद से माफी की मांग की है।
कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने ब्रिटिश नागरिकता के विवाद पर नोटिस मिलने पर साफ किया कि वो इस मुद्दे से निपट लेंगे। आपको बताएं, आडवाणी की अध्यक्षता वाली लोकसभा की एथिक्स कमेटी ने इस मामले पर राहुल गांधी से जवाब मांगा है और पूछा है कि क्या उन्होंने खुद को कभी ब्रिटिश नागरिक घोषित किया था। राहुल गांधी की नागरिकता के मुद्दे पर बीजेपी नेता सुब्रमण्यम स्वामी ने शिकायत की थी। भारत ने अग्नि 1 बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया। ओडिशा के बालासोर तट पर इस बैलिस्टिक मिसाइल का कामयाब टेस्ट किया गया। ये मिसाइल 700 किलोमीटर तक मार कर सकती है। मिसाइल नेविगेशन सिस्टम से लैस है। इससे पहले इस मिसाइल को 27 नवंबर 2015 को इसका परीक्षण किया गया था।